वेल्कम टू सी बी एल कंसेट वेस एडूकेशन लर्निंग यूट्यूब चैनल मैं हमाद आपका ट्विटर आज के सेलेक्शन में हम बात करेंगे बीकम पार्ट वन की जिसे एडी सी पार्ट वन और एडी पी पार्ट वन भी कहा जाता है और इसका सब्जेक्ट है कम्प्यू प्रिविएस वीडियो के अंदर हमने फार्ट वन कीा था इस पेपर पेरिंग स्कीम के रिलेटेश वह पकार्टक्रिस्टिक्स प्हां कम्प्यूटरा आज हम करेंगे क्व Harris घ्यांना ची जरशन ऑफ कम्प्यूटर तो स्कूर्फ तो एंसे बहुत इमपोर्टन क्वैसं है क अगर आप पहली दफ़ा इस चैनल को वीजट करें तो आपको यह जानना चाहिए कि यह यूट्यूब चैनल आपको पेपर पेडिंग स्की इन वीडियो की वीडियो जो है उसका लिंक मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिक्शन के अंदर डाल दिया आप जाएं जाके सच कहने ज से चलेंगे आपको पढ़ने भी मजा आएगा अब हम क्या करते हैं पेज की तरफ मुववं करते हैं और देखते हैं कि actual में इस question के अंदर हमने समझना कैसे इस question को और लिखना कैसे कैसे है अब हम करेंगे अपने paper pairing scheme के related question number two question number two क्या है annual examination 2023 के हवाले से आपको paper pairing scheme बताई जा रही है student ठीक है ना आप इस scheme के related इसको follow करें इन्शाला अपको paper पर के अंदर बहुत ज्यादा benefit होगा question number two हम करेंगे generations of computer इससे पहले हमने question number one किया हुआ है वो था हमारा characteristics of computer तो सबसे पहले हम generation of computer का question आपको paper में आजे तो सबसे पहले आप introduction लिखेंगे introduction कौन सा लिखेंगे वो ही same to same introduction जो आपने question number one में लिखा था किसी भी value को जमा करना minus करना multiply करना divide करना तो ये सारी चीजें क्या है ये सारी चीजें हम जिस machine के अंदर करते हैं ना वो machine का नेम है computer तो computer का introduction के अंदर ये भी explain किया हुआ है आप English इसी को follow कीजिएगा मैंने simple words में English लिखे आपको बताई है computer आज करना बहुत ज्यादा fields में यूज हो रहा है like आप office में इसको यूज करते हो गरों में यूज करते हो तो ये कहा है computer के एक इस्तमाल आत्मी है ठीक है तो इसके अंदर जो आपको picture नजर आ रही है introduction के अंदर आप picture भी बनाएंगे दुबारा से सुने आपने जब paper के अंदर question लिखना है introduction देना है ना computer का तो आपने picture भी must बनानी है अब हम students चलते है definitions के उपर और देखते है definitions आप दो कौन कौन सी करोगे अब देखें इस page के उपर आपको show हो रही है दो definitions आप दो ही definition लिखेंगे आपने एक definition कभी भी आपने paper के अंदर नहीं लिखनी एक definition लिखेंगे आपको marks नहीं मिलेंगे students ठीक है ना तो number one definition simple words में लिखी हुई है क्या computer एक ऐसे machine है जिसमें हम तीन काम करते हैं पहले data को input करते हैं इन करते हैं जैसे आप के पास mobile हो तो message करना हो लगता है कुछ भी फिर computer क्या करता है उसको process करता है अपने mind के अंदर उसको गुमाता है कि ये जो बंदा जो question मुझे कर रहा है इसका ask गया है फिर third number पे वो काम करता है screen के उपर show करके आपको दे देता है कि ये इस सवाल का जवाब है जो तुमने लिखा है तो computer की ये definition number one है second definition क्या कहते है computer की वो ये कहा रही है कि computer एक machine है जो क्या काम करते है arithmetic calculation करते है मसाल के तोर पर computer के अंदर आप क्या कर सकते हो add कर सकते हो 2 values को subtract कर सकते हो 2 ये जज़ादा values को multiply कर सकते हो divide कर सकते है arithmetic operations ठीक है और computer के अंदर हम ना logical operations भी काम करते है logical operation का मतलब होता है greater than, less than, equal ये logical operators होते हैं जिसमें हम logic बियान करते हैं कि देखे जी अगर एक किसी student के ना marks 33 से या 40 से काम आए तो उसको fail कर दीजिएगा तो वहाँ पर जो operation यूज होगा तो ये computer की दो definitions हैं आपने इन दोनों definitions को ऐसे लिखना है इंतहाई simple words में आपके सामने explain की हुई है अब हम question की तरफ move करेंगे और question मारा का है generation of computer आप देखें students ये इस picture के ओपर ना आपको sure है question generation of computer जब भी question आपको generation of computer आजाए पहले आप introduction लिखेंगे फिर आप definitions लिखेंगे जैसे मैं तर्तीब से आपको लेकर आ रहा हूँ ठीक है ना फिर आप main heading देगे अपने question की generation of computer तो इसमें ना पहले आप ना आपको पता होना चाहिए पांच computer की पांच generation का मतलब होता है नसल दर नसल चरना computer की पांच नसले हैं सबसे पहले इन वैल नसल को कहते हैं first generation computer फिर इसी तरह second, third, four and fifth अब पहले आप इन पांच generation को ऐसी लिखेंगे देखें first generation computer के अंदर क्या यूज होते हैं आपको सामने picture के उपर आपको शो हो रहा है कि वो यूज होते हैं उसमें vacuum tube और ये generation of computer जो थी ना first ये कब बना था यान के पहला computer कब बना था 1946 से लेकर 1957 तक ठीक है ना इसके अंदर अंदर जितने भी computer आए आए थे ना वो first generation of computer के अंदर मतर पाए जाते हैं ये computer ऐसे computer हैं जो पहली दफ़ा invent हुए थे फिर second generation of computer इसमें क्या यूज होते थे इसमें transistors यूज होते थे और ये कब डिवेल्प हुआ 1958 से लेकर 1963 तक ठीक है तो इसको हम कहते है second generation of computer third generation of computer क्या था इसमें यूज होते थे ic ic means intelligence integrated circuit intelligence नहीं integrated circuit ic यूज होते थे ic chips यूज होती थी और ये कब बना 1964 से लेकर 1970 तक फिर four generation computer उसमें यूज होता था micro processor जो कि आज कर आपको अपने computer के अंदर भी pc computer के अंदर भी आपको शो होते है ना processor जो लगे होते हैं जो पंखा सा लगा होता है जो हवा बाहिर फैंकता है तो ये कब developed हुए थे 1971 से लेकर present present का मतलब है आज तक वही यूज हो रहे हैं और फिफ्ट generation computer कैसे computer जिसमें यूज होता है artificial intelligence ये कहा है जब मैं explain करूंग आपको बताऊंगा और ये आजकल present में भी यूज हो रहे हैं और future में भी इनका ही future है इनहीं computer का future है फॉर्स जरनेशन सेकंड जरनेशन थर्ड और फॉर्थ जरनेशन का कोई future नहीं है अब पहले आप पांच के पांच को ऐसे लिखेंगे आगे इनका नेम लिखनें के बाद ये भी बताएंगे ये इ इसको explain करना है जितनी लाने मैंने लगाई हूं ये निशान लगाई हूं आप इतना ही करेंगे मेरा काम है आपको समझाना देखें फॉर्स जरनेशन कंप्यूटर एक ऐसे जरनेशन ऑफ कंप्यूटर थे जिसमें वैक्यूम ट्यूब यूब यूज होती थी वैक्यूम ट् लिए जाता है तो ये सारा काम है था फॉर्स जरनेशन ऑफ कंप्यूटर का है फिर आप क्या लिखेंगे ये देखते हैं आप फस्ट जनरेशन ओफ कम्प्यूटर की आप हैडिंग लिखने के बाद उसको अक्सप्पेइन करने के बाद एक्जेम्पल्स लिखने के बाद फिर आप हैडिंग देंगे अडवांटिजेज तो सिर्फ एक अडवांटरी लिखेंगे आप जो मर्जि राइटर की बुक य advantage यही था first generation of computer का के ये computer इसके अंदर जो vacuum tube यूज होती थी थी ना वो इस computer को चलाने में मदद फराम करती थी ठीक है ये बस एक इसका advantage है लेकिन ये इसके disadvantages बहुत ज्यादा थे number one इसका सबसे बड़ा disadvantage ये था ये बहुत बड़ा large in size था एक कमरे के जितना इसका size था इस computer का फर्स generation of computer का दूसरा जी ये इसको बनाना बहुत ज्यादा मुश्किल था मतलब इसके उपर cost बहुत ज्यादा लगती थी क्योंके बहुत बड़े size में था इसको रखने के लिए ना इसको रखने के ये air condition की जरूरत पड़ती थी क्यों क्योंके ये बहुत जल्दी गरम हो जाता था तो जो चीज बहुत जल्दी आप भी अकसर laptop वगरा या computer वगर यूज करें तो आपको पता वो अंदर से second generation of computer फास्ट generation के बाद आप लिखेंगे second generation of computer ये जरनेशन इन computer को बनाने की क्यों जरूरत पड़ी क्योंके फास्ट generation of computer में कोई ना कोई problems थी इस वजह से इनको बनाना पड़ा problems क्या थी वो size में बहुत ज़्यादा बड़े थे वो बड़ी जल्दी गरम हो जाते थे उनको रखने के लिए ना उनको रखने के लिए एर कंडिशन की जरूरत पड़ती थी वो एक जगह से दूसरी जगह portable नहीं थे ट्रांसफर नह हो थी तो यह उसकी disadvantage होने की वज़ा से उसके ज्यादा इस वज़ादा से साइंसदानों को यह ज़रूरत पड़ी कि हमें second generation of computer बनाने चाहिए वो यह कब develop होए अब आप इसी तरह इसकी main heading देंगे second generation of computer यह बने थे 1958 से लेकर 1963 तक इन computer में क्या यूज हुआ है vacuum tube को अठाकर transistors use कर लिएगे picture बनी होती है आपको show रही होगी ठीक है ना transistor use कियेगे तो इसकी example क्या है example मैंने दो अंदर लिखी हुए है आपने यही दो examples चाहे heading बना कर लिखने चाहे ऐसे ही same लिखने मतलब जैसे आपको show हो रही है अब इन computer के advantages क्या थे अब advantages की main heading देंगे advantages smaller size के थे as compared to first generation of computer बिल्कुल same ऐसी लिखेंगे आगे मैंने pencil से लिखा हुआ है ball pen से लिखा हुआ है आपने भी ऐसी लिखना है ठीक है ना first generation of computer last size के थे यह उससे जड़ा थोड़े size के थे फिर first generation of computer ज्यादा गरम हो जाते थे यह less heat up होते थे as compared to first generation of computer इनकी speed as compared to first generation of computer ज्यादा थी यह as compared to first generation of computer यह computer को असानी से एक जगा से दूसी जगा move कर लिया जाता था लेके जाया जा सकता था person ठीक है इसके लावा इनकी speed भी first generation of computer से ज्यादा high थी यह reliable थे ज्यादा अच्छे थे as compared to first generation of computer तो यह कुछ advantages थे first generation of computer के अब page को उपर चलते हैं next के उपर देखते हैं कि इस computer के भी disadvantages क्या थे disadvantages देखें second generation of computer के तो students से इन computers को बिना maintain करने के लिए रखने के लिए कमरे के अंदर या किसी भी जगा a conditional की AC की जरूरत पड़ती थी ठीक है इनको ठंडा करने के लिए तो दूसरा क्या disadvantage हुआ यह computer सिरफ एक ना specific purpose के लिए इस्तमाल किये जाते थे मतलब इन से ना मतलब फर ना गेम खेल सकते थे ना इनके अंदर आप आप इनके अंदर ना सौंग सुन सकते थे ना कोई मुवी वगरा देख सकते थे तो यह सिर्फ एजस्ट specific purpose के लिए यूज होते थे नमबर तरी यह computer इतने ज्यादा भी reliable नहीं थे हाँ as compared to first computer first generation of computer reliable थे लेकिन इतने ज्यादा भ करते हैं third generation of computer third generation of computer main heading आप ऐसे देंगे अब देखिए का students third generation of computer को बनाने की ज़रूरत क्या पड़ी क्योंकि लोगों को first or second generation of computer को use करने में बहुत ज्यादा difficulties का सामना करना पड़ रहा था तो third generation of computer को किस सन में बनायागा 1964 से लेकर 1970 का जितने भी computers बने हैं वो third generation of computer के अंदर आते हैं इन में use क्या हुआ इन में नहीं vacuum tube यूज हुई नहीं इन में transistor यूज हुई इन में IC यूज हुई तो इसके अंदर आप explanation ऐसे लिखेंगे जितनी मैंने निशान लगाएं प्लस examples दो अंदर आपको लिखी हुई शो रही हैं चाहे headings दे के लिखने चाहे ऐसे ही same लिखने बाल पैंड के साथ तो example आप अंदर लाजमी लिखेंगे जो जो चीज़ आपको मैंने निशान लग लर थी सही है नमबर दो फर्स जनरेशन ओफ सेकंड जनरेशन ओफ कंप्यूटर से भी काम हीट जो थी ना इस ये कंप्यूटर हीट अप होते थे फिर ये कंप्यूटर जो थे ना वो ज्यादा रिलाइबल थे as computer to first and second generation of computer तो ये क्या थे इसके कुछ ऐसे advantages थे बाकी अंदर लिखे हुए हैं आप उनको लिखेंगे मेरा काम है वो वो बता देना जो आपको थोड़ा असा ना समझने में problem हो सकती है फिर disadvantages क्या है अच्छा इन computer को भी ना अच्छा इसका एक advantages ये भी था third generation of computer का ये बताना जरूरी था कि इस computer के अंदर ना third generation of computer में first time keyboard mouse और monitor का use हुआ था मतलब monitor को develop किया गया था keyboard monitor और इसको mouse को इन तीनों चीजों को जिस generation of computer में पहली दफार रखा गया था system के अंदर वो थे third generation of computer आप disadvantages जखें इन computer को भी ना maintain करने के लिए रखने के लिए ना AC की जरूरत पड़ती है जो लगे होते हैं इस generation of computer में इनको बनाने के लिए ना बड़ी heavy किसम की बड़ी high range की ना technology की ज़रूत पड़ती है जो के बड़ी महंगी साबत होती थी तो ये इसके disadvantages थे third generation of computer आपका यहां complete हो गया next page पे चलेंगे और करेंगे fourth generation of computer fourth generation of computer ये computer कब developed होएड थे 1971 से लेकर present आप समझेगा students fourth generation of computer के अंदर एक है क्या ऐसी special चीज़ इनोंने डाल दिया जो अभी तक इनको बनाया जा रहा है इनके अदर है micro processor processor आपको अकसर आप देखो PC computer आपके laptop वगयरा के अंदर processor लगा होता है जिसके साथ ही fan attach होता है जो उस processor के अंदर जो heat होती है उसको बाहिर computer की तरफ transfer करता है फैंकता है तो इन computer के अंदर ये main चीज़ थी explanation आप इतनी ही रखेंगे जितना मैंने आपको निशान लगा दिया इस मेंसे भी आपने cut नहीं करना और examples अंदर लिखी हुई है आपने यही दो examples करनी है इनको आप ball pen से अगर नहीं लिखना जाते तो main heading बन second and third generation of computer ये बहुत ज्यादा more reliable थे as compared to first second or third generation computer ये ये बहुत low cost के थे मतलब इनको बनाना बड़ा सस्ता पड़ता था as compared to first second and third generation of computer फिर ये computer जो थे ना इनकी speed बड़ी तेज थी अभी तक है कैसे as compared to first second and third generation of computer तो ये कुछ advantages हैं इसके fourth generation of computer के अब इसके हम करते हैं disadvantages next page बार disadvantages of fourth generation computer सिर्फ एक disadvantages आप करेंगे आप जिस मर्जी writer की book यूज करें है old या new students आपने यही कर रहा है अगर आप paper में अच्छे marks लेना चाते हो अगर आप paper में time से अपना question complete करना चाते हो ठीक है देखें आपने advantage में पढ़ा कि इस computer के अंदर क्या पड़ा क्या इस computer के अंदर क्या मजीड चीज़ अड़ा है माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो प्रोसेसर क्या है वो इस computer के अंदर जो processing की स्पीड होती है ना काम करने की जो सलाहियत होती है वो as computer first second or third generation of computer बड़ी ज्यादा होती है अब इन माइक्रो प्रोसेसर को बनाने के लिए latest technology की जरूरत पड़ती है latest technology से क्या मराद है मतब बड़ी high किसम की technology की जरूरत पड़ती है जो के हर एक country को उसकी facility अवेलबल नहीं है तो इस वज़ा से ये इसका सबसे बड़ा disadvantage है कि इस computer के अंदर माइक्रो प्रोसेसर असानी से नहीं बनाए जा सकते फिफ्ट जर्नेशन ओफ computer और लास्ट आपको पता है ये कब डवेल्प हुए है ये डवेल्प हुए है अब present में और future में यही computer डवेल्प होंगे first of all generation of computer की कोई value नहीं है कोई उनकी utility नहीं है कोई इस्तमाल नहीं future के फिफ्ट जर्नेशन ओफ computer में क्या इसी खास बात है कि present में भी यूज हो रहे हैं और future में भी इन ही का इस्तमाल होगा इसमें एक खास बात है कि इन में यूज हो रहा है artificial intelligence मतलब आप touch system देखने रहे आजकल cell phone में वो भी touch system को पर चलते हैं आजकल laptop भी ऐसे हैं कि जो कि artificial intelligence के अंदर आता है और दूसरा देखिएगा इन जर्नेशन ओफ computer के अंदर voice recognition है यानि कि आप voice message भी send कर से यह जो आपका WhatsApp बना हुआ है यह मतलब यह computer के ओपर यह सारे आपके software's develop होते हैं तो WhatsApp के अंदर आप क्या करते हैं voice messages नहीं send करते तो वो क्या है वो artificial intelligence के अंदर आ र आपका पूरा touch system जो आप finger से computer जी या mobile को चलाते हैं तो students यह थे आपके 5 generations of computer यह थी आपने question को बिल्कुल exact ऐसे ही लिखने है जैसे मैंने आपके सामने present किया है first generation of computer से लेकर fifth generation of computer तक और उस से पीछे introduction definitions तक यह था question number two question is generations of computer इंशायला next आने वाली वीडियो में हम question number three करें आपको यह यूट्यूब चैनल बहुत ज्यादा benefit कर रहा होगा फिर भी आपको किसी बी सब्जेक्टि अंदर कोई issue है कोई क्यूरी है तो comment section में लाजमी पूछिएगा अब तक लित रहे हैं अपना खिया रखें आपने इस YouTube चैनल का भी अलावापिस